Panchgaon Proudly Desi, क्या खूबसूरत लिखा हुआ है Panchgaon. ये एक्चुअली जो एरिया है इसके पीछे ही, ये जो रेस्टोरेंट है इसके पीछे ही Panchgaon के नाम से एक गांव है। गूगल मैप्स में देख रहा था, तो हालांकि जो स्टाफ है मैं उनसे भी पूछ रहा था, तब उन्होंने मुझे बताया। मैं आपको इनकी पार्किंग दिखा दूं। पार्किंग लाजवाब है इनकी, शानदार, एकदम स्पेशियस है। आप यहाँ जा चाहे तो बेशक ट्रक ला के खड़ा कर दें यहाँ पे। ये देखें, एकदम बेहतरीन पार्किंग है यहाँ पे, आराम से आप पार्किंग करें। ये बेसिकली Panchgaon में है, जो कि Manesar के बहुत करीब है, Gurgaon के करीब है, Manesar से ज़्यादा करीब है ये। आप गूगल मैप्स में डालेंगे Panchgaon restaurant Manesar, आप यहाँ पे बहुत आराम से आ जाएंगे। ठीक है, आइए मैं आपको अंदर की तरफ दिखाता हूँ। मैंने एक्चुअली दो साल पहले मेरा एक फ्रेंड है वो यहाँ पे आया था, तो मैंने उसकी वीडियो देखी थी यूट्यूब पे, तब मैंने सोचा था यार यहाँ चलेंगे। एक्चुअली मुझे तभी पता चला, फिर मैंने वाइफ से डिस्कस किया तो उनको पहले से पता था इस जगह के बारे में। अब जैसे अगर आप जीटी रोड पे जाते हैं तो जैसे एक मुरथल करके एक एरिया पड़ता है सोनीपत के पास, जो कि बहुत मशहूर है खान पान के लिए। तो उसी तरीके से ये यहाँ पे इस बेल्ट पे, Delhi-Jaipur बेल्ट पे, ये वाला जो है Delhi-Jaipur Highway पे ही पड़ता है। तो इसके जस्ट सामने एक समझे कि मुश्किल से दो सौ चार सौ मीटर पे ही जो है आपका टोल टैक्स पड़ता है, अस्सी रुपये का टोल पड़ता है उस पर अगर आप क्रॉस करते हैं तो। तो आइए अंदर की तरफ चलते हैं। ये दरबान साहब हैं, उन्होंने दरवाज़ा खोला, उनकी बड़ी बड़ी मूछें मैं दिखाता हूँ आपको। तो ये देखिए अंदर का इंटीरियर, मेरी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा सुंदर है ये। मैं सोच के आया था, देख के आया था, जितने मैंने तस्वीरें वीडियो देखे थे इनकी यूट्यूब पे और गूगल मैप्स पे, बेहतरीन लग रहा था, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जब मैंने यहाँ आके वास्तविकता में अपनी आंखों से देखा खूबसूरती इसकी, तो मुझे ये और पसंद आया। ये देखें दरबान साहब हैं मुस्कुराते हुए, आपको मेरी तरफ से भी मुस्कुराहट हो दरबान साहब। तो ये देखें ऊपर इस तरह से खूबसूरती है, ये इस तरह से झंडे लगाए हुए हैं, मुझे तो ओलंपिक गेम्स याद आ रहे हैं जैसे। तो बहुत खूबसूरत जगह है, अच्छी जगह है, यहाँ पे आप आके अच्छा महसूस करेंगे। तो सर्विस टैक्स हाँ ये टेन टेन परसेंट लेते हैं, और बाकी स्टेट जीएसटी सेंट्रल वो तो खैर रहना ही रहना है। बाकी दिन का टाइम था इसलिए गाड़ी में ना मतलब पार्किंग लॉट में इतनी गाड़ियाँ नहीं खड़ी हुई थी, जिसे देख के मैं खुश हो गया कि यार कम गाड़ियाँ हैं तो इसका मतलब खाना जल्दी आ जाएगा हमारा खाना, या जो भी खाना है। एक्चुअली हम जस्ट अभी होटल से चेकआउट किया था, हम दिल्ली की तरफ वापस जा रहे थे, तो ये इतना मशहूर है तो हमने सोचा कुछ खा पी लेते हैं। खा तो खैर नहीं, पी लेते हैं कुछ, क्योंकि वाइफ का दिल था कोल्ड कॉफ़ी शोल्ड कॉफ़ी पीने का, और मैं थक गया था क्योंकि बच्ची थी साथ में गाड़ी में, तो मैं चाह रहा था एक चाय सी पी के ना थोड़ा सा जो है फुर्ती लाया जाए ज़रा जिस्म में थोड़ी सी। ये आप देखें मेरी वाइफ और डॉटर बैठी हुई हैं, जियाना मम्मा को तंग करती रहती है गाड़ी में, पापा को तंग करती रहती है, बाहर मम्मा को। ये ऊपर ये वाला सेक्शन मुझे बड़ा अच्छा लगा, ये टोकरियाँ सी लगी हुई थी और उसमें लाइटें लगाई हुई थी, येलो शेलो, खूबसूरत लग रहा है। ये अच्छी जगह है बेसिकली, आप यहाँ आएंगे तो निराश होकर वापस नहीं जाएंगे, आपको अच्छा लगेगा। ये खूबसूरत समय आप अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ, रिलेटिव्स के साथ, जिसके साथ भी आप आना चाहें, यहाँ से आप निराश होकर नहीं जाएंगे, ये बात की गारंटी है। खाना भी मैंने सुना हुआ है काफ़ी अच्छा है, बट हमने तो खैर बेवरेजेस लिया है जैसे, तो वो भी अच्छा था, उसमें कोई शिकायत नहीं हुई हमारे, हमें तो।
तो मैं आपको इनका मेन्यू भी दिखा दूँ ज़रा। खोलें खज क्या है खोलो खाने का ख़जाना, क्या बात है। सबसे पहले गज़ब पराठे, ओए होए। और पराठों की रेंज भी सही है, ninety five, hundred and five, hundred and fifteen, मतलब वही सौ, एक सौ दस, एक सौ बीस जो मिलते हैं आम तौर पे कहीं भी पराठे शराठे। बाकी ये सारे आइटम देखिए, पाव भाजी वन सेवेंटी फाइव है, ठीक है, मुंबई स्पेशल, क्या बात है। यहाँ पे चाट सेक्शन है, चिट चाट लिखा हुआ है, तो आपको चाट शाट खाना चाहे वो खाएँ पिएँ आप। तो ये देखें कढ़ाई से समोसा, क्या बात है, क्या बात है, समोसा विद चटनी, ओए होए ओए होए। ये Panchgaon का स्पेशल आइटम है, ये आप जो भी लेना चाहें। ये भाई साहब आ गए, इन्होंने चाय डाल दी मेरी प्याली में। मैं पहले आपको मेन्यू सेक्शन दिखा दूँ ज़रा, मेन्यू दिखा दूँ एक दफ़ा, उसके बाद मैं आपको जो है मेरी कटिंग जो चाय आई है वो भी दिखा दूँगा। ये आ गया का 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 खिचड़ी, खिचड़ी आपको खाने की इच्छा हो रही है तो आप खिचड़ी ऑर्डर कर सकते हैं। ये साउथ इंडियन आ गया, साउथ इंडियन से याद आया सवेरे ब्रेकफास्ट बुफे में आज साउथ इंडियन ही खाया था देव साहब ने। तो चले मैं आपको दिखाता हूँ। ये मेरी वाइफ की आ गई cold coffee with ice cream, उनको ये पीने का दिल कर रहा था और देव साहब का दिल था चाय पीने का। तो मैंने बोला चले हम तो चाय की चुस्कियाँ लेते हैं, बाकी इन दोनों को अपने मज़े लेने दीजिए। Thank you.